हेलो बच्चों, हम फिर से आपके लिए एक फोर्थ नंबर का वीडियो जो हमारा सीरीज चल रहा था वो लेके आए। आज का टॉपिक हमारा रहेगा न्यूटन्स Law of Motion। ठीक है, क्लियर। तो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है कि there are three blocks A B and C of masses four K G, two K G and one K G. यहाँ पर तीन ब्लॉक है, four K G, two K G and one K G के, are in contact on a frictionless surface. Clear. तो सरफेस कैसा है हमारा, फ्रिक्शनलेस है, यानी कि हम फ्रिक्शन का बिल्कुल भी यूज नहीं करेंगे। As shown, if a if a force of 14 newton is applied on the 4 kg block, क्योंकि ये 4 kg ब्लॉक है, ये 2 kg ब्लॉक है and there are 1 kg block. Okay, तो यहाँ पे हमसे पूछा है then the contact force between A and B. यहाँ पे जो कॉन्टेक्ट फोर्स लग रहा होगा इन दोनों के बीच में, ये दोनों के कॉन्टेक्ट की वजह से जो फोर्स जनरेट हो रहा है वो हमें दिखाना है। क्लियर। अगर मैं यहां से फोर्स लगा रहा हूं, ठीक है, F is equal to fourteen newton, तो तीनों के तीनों ब्लॉक जो है एक साथ चलेंगे, एक साथ चलेंगे मतलब तीनों का एक्सेलरेशन जो होगा वो सेम होगा। क्लियर। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एक्सेलरेशन निकालेंगे, तो F अपॉन नेट मास जो है, पूरा सिस्टम का जो मास है, पूरा सिस्टम का जो मास है वो हमें यूज करना पड़ेगा। क्लियर। तो हमारे पास फोर्स है कितना, 14 न्यूटन अपॉन मास कितना हो जाएगा, 4, 2 और 1, यानी कि 4, 5, 6 एंड 7। क्लियर। तो एक्सेलरेशन आ जाता है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। मतलब ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से चल रहा होगा। क्लियर। चलिए अब इसका अगर हम एफबीडी बनाएं 4 केजी और 2 केजी का बीच का, तो इस तरह से हम एफबीडी बना सकते हैं। या फिर आप जो है ए केजी ब्लॉक जो है ये एक्सेलरेशन से जा रहा है ए से, इधर की तरफ 14 न्यूटन फोर्स लग रहा है और इधर से बी जो है उस पर एक कॉन्टेक्ट फोर्स लगा रहा है। क्लियर। तो इसका एफबीडी हम यूज करें तो एफ नेट सेकंड लॉ से is equal to mass into acceleration. Clear. तो एफ नेट कितना होगा, 14 माइनस एन, क्योंकि 14 का डायरेक्शन जो है इधर की तरफ है और एन का डायरेक्शन इधर की तरफ है, दोनों अपोज कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं तो हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। मास कितना है 4 केजी एंड टू एक्सेलरेशन कितना है 2 metre per second square. Clear. तो 14 minus n is equal to 8, यानी कि n is equal to 14 minus 8 is equal to 6 newton. Clear. तो यहाँ पे जो सिक्स न्यूटन हमारा सही आंसर है। जो कॉन्टेक्ट फोर्स यहाँ पे लग रहा है वो 6 न्यूटन लग रहा है और वो दोनों ही डायरेक्शन में सेम होगा। ठीक है, मैग्नीट्यूड में सेम है और डायरेक्शन में अपोजिट है। क्लियर। यहाँ पे जो कॉन्टेक्ट फोर्स होगा वो अलग होगा, उसको भी हम इसी तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है, two block of masses seven K G and five K G are placed in contact with each other. Clear? ये दोनों जो ब्लॉक रखे हैं दोनों भी पिछले वाले क्वेश्चन की तरह कॉन्टेक्ट में रखे हुए हैं। If a force of six newton, यहाँ से जो हम फोर्स लगा रहे हैं इधर से सिक्स न्यूटन का, ठीक है, applied on a heavier mass, जो हेवियर मास है, the force on the lighter mass पर कितना फोर्स जा रहा होगा, यानी कि यहाँ पे जो कॉन्टेक्ट फोर्स होगा वो कितना होगा। क्लियर? तो इस पूरे को अगर हम एक सिस्टम माने तो ये पूरा का पूरा सिस्टम किसी एक्सेलरेशन से आगे की तरफ जा रहा होगा। क्लियर? इस तरह हम मान सकते हैं कि दो ब्लॉक्स यानी कि कोई दो स्टोन रखे हुए हैं और मैं इधर से फोर्स लगा रहा हूँ तो दोनों साथ में जाएंगे एक ही एक्सेलरेशन के साथ। क्लियर? तो एक्सेलरेशन यहाँ पे हम निकाल सकते हैं, नेट फोर्स जो हमारे पास है सिक्स न्यूटन और नेट मास जो है वो कितना है ट्वेल्व के जी। क्लियर? यानी कि one by two metre per second square से ये पूरा का पूरा सिस्टम आगे की तरफ जा रहा होगा। अगर मैं लाइटर मास जो है हमारे पास फाइव के जी का, उसका एफबीडी में बनाऊं तो फाइव के जी ब्लॉक जो है हमारे पास, ठीक है, उस पर जो है एक ही डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है इधर से, और वो कॉन्टैक्ट फोर्स है, वो क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स जो यहाँ से लग रहा होगा और कोई फोर्स नहीं लग रहा है, और इसका एक्सेलरेशन जो है वो इधर की तरफ ए है। क्लियर? तो सेकेंड लॉ से F is equal to mass into acceleration, force कितना लग रहा है, एक कॉन्टैक्ट फोर्स लग रहा है, मास इसका है फाइव और एक्सेलरेशन कितना है one by two K G, sorry one by two metre per second square, sorry. तो यहां से कितना निकल के आता है कॉन्टैक्ट फोर्स 2.5 न्यूटन। ओके, तो यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट फोर्स लग रहा होगा इन दोनों ब्लॉक्स के बीच में, जो सेवन के जी ब्लॉक फाइव के जी ब्लॉक पे अप्लाइड कर रहा होगा या फिर फाइव के जी ब्लॉक सेवन के जी ब्लॉक पे अप्लाइड कर रहा होगा, वो कितना होगा 2.5 न्यूटन। क्लियर? थर्ड क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमें दिया हुआ है इंक्लाइन प्लेन और पुली वाला। Two blocks of masses m and 2m are connected by a light string passing over a frictionless pulley. ठीक है, तो ये जो पुली है इसके पास जो है कोई भी फ्रिक्शन नहीं है, इसके ऊपर कोई भी फ्रिक्शन जनरेट नहीं हो रहा है, मतलब एक्स्ट्रा फोर्स हम कैलकुलेट नहीं करना चाहते। As shown in the figure, the mass m is placed on a smooth inclined plane. Smooth है मतलब कोई फ्रिक्शन यहाँ पर सरफेस पर भी नहीं है। ऑफ इंक्लिनेशन 30 डिग्री हमें दिया हुआ है एंड 2m hangs vertically. यहाँ पे जो आ, हमारा मास है वो कितना है 2m का है। If the system is released, the block blocks move with the acceleration equal to, मतलब जो ब्लॉक्स मूव करेंगे उसका एक्सेलरेशन कितना है, सिंपल सी बात। हम दोनों सवालों में हमने एक्सेलरेशन निकाला, बिल्कुल सेम सेकंड लॉ से हम कैलकुलेट कर सकते हैं। इसका एफबीडी अगर हम बनाएं तो ये इधर की तरफ two M G gravitational pull लग रहा होगा नीचे की तरफ, और इधर की तरफ M G sine theta force लग रहा होगा, यानी कि M G sine thirty degree. Clear, जो कि हो जाता है वन बाई टू, यानी कि M G divide by two. तो एक्सेलरेशन का सिंपल सा फॉर्मूला है क्या, F net upon mass net, total mass कितना है। क्लियर, तो जो फोर्स लग रहा है इस स्ट्रिंग के अलोंग कितना फोर्स लग रहा है, अगर मैं स्ट्रिंग को ऐसे स्ट्रेच करके देखूं, सीधा करके देखें, तो उधर टू एम जी फोर्स लग रहा है और इधर M G by two force लग रहा है। क्लियर, उधर की तरफ टू एम जी फोर्स लग रहा है, इधर M G by two force लग रहा है। तो नेट फोर्स कितना होगा, दोनों अपोजिट है, तो two M G minus M G divide by two. Clear, divide by net mass, यहाँ पे नेट मास कितना हो गया, two M plus one, one, two M plus M three M. तो इसको कैलकुलेट करें हम तो कितना हो जाएगा, एलसीएम लेंगे तो four M G minus M G three M G divide by two divide by three M, three M से थ्री एम कैंसिल आउट होता है तो G by two metre per second square हमें मिलता है। क्लियर, बिल्कुल सिंपल। यहाँ पे ये वाला जो फॉर्मूला है ये काफी यूज में आने वाला है। क्लियर, एफबीडी बना के हम यहाँ से सीधा सीधा एक्सेलरेशन निकाल सकते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ चलते हैं। A cricket ball of mass 250 gram collides with a bat with velocity 10 meter per second. जो बॉल का मास है वो 250 ग्राम है, 250 ग्राम, और जो उसका वेलोसिटी है वो 10 मीटर पर सेकंड है जब वो बैट से कोलाइड कर रही है। And return with the same velocity, मतलब रिटर्न होती है तो वापस भी सेम वेलोसिटी से चली जाती है विद इन zero point zero point zero one second. Clear, तो जो कॉन्टेक्ट होता है बॉल और बैट का वो कितने टाइम के लिए होता है, 0.01 सेकंड के लिए। The force acted on bat is, तो जो बॉल जो है वो कितना फोर्स लगा रही है बैट पर, वो हमें कैलकुलेट करना है। क्लियर, तो यहाँ से सेकंड लॉ से हमें पता है कि जो अप्लाइड फोर्स है वो rate of change of momentum के बराबर होगा। क्लियर, और मोमेंटम कितना होता है, एम डेल्टा वी, यानी कि डेल्टा टी। क्लियर, तो सिंपली हम यहाँ पे फोर्स लिख सकते हैं वो M V two minus V one upon T two minus T one, यानी कि जो जितने टाइम के लिए वो कांटेक्ट में रहा है बैट के। क्लियर, चलिए तो ये डाटा हम कहाँ से लेके आएंगे, बॉल का मास हमें दिया हुआ है, टाइम ड्यूरेशन हमें दिया हुआ है 0.0, लेकिन वेलोसिटीज नहीं गिवन है। चलो वेलोसिटीज की बात करते हैं। तो जो बेट है हमारे पास, बेट पर जो बॉल आती है वो कितने से कितनी स्पीड से आती है, 10 मीटर पर सेकंड से आती है, और वापस रिटर्न हो जाती है वापस 10 मीटर पर सेकंड से। क्लियर, तो v2 वेलोसिटी की अगर हम बात करें, यानी कि जो फाइनल वेलोसिटी है अपवर्ड डायरेक्शन में 10 मीटर पर सेकंड, अपवर्ड डायरेक्शन को हम पॉजिटिव मानते हैं, डाउनवर्ड डायरेक्शन को हम नेगेटिव मान के चलते हैं। क्लियर, और v1 velocity कितना है वो अगर डाउनवर्ड डायरेक्शन में, क्योंकि बॉल पहले नीचे आती है फिर टकरा के ऊपर की तरफ जाती है, तो फाइनल वेलोसिटी तो ऊपर की तरफ है यानी कि वो प्लस में आएगा, और इनिशियल वेलोसिटी जो नीचे की तरफ है वो माइनस का 10 मीटर पर सेकेंड नीचे की तरफ ऐसा आएगा। क्लियर। डेल्टा वी, अब हम डाटा रखते हैं तो force is equal to mass यानी कि 250 ग्राम या फिर हम वन बाई फोर के जी भी लिख सकते हैं, 250 ग्राम यानी कि वन बाई फोर के जी एन टू वी टू है हमारे पास 10 माइनस और माइनस टेन करेंगे तो ये प्लस का 10 हो जाएगा। Clear. T two minus T one यानी कि जो टाइम का गैप है वो कितना है 0.01। क्लियर। तो यहां से हम फाइनली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। F is equal to one by four into twenty divide by zero point zero one, यानी कि ये 5 टाइम्स जाएगा और टू जीरो पर लगेगी तो 500 न्यूटन का फोर्स बॉल बेड पर लगा रही होगी। क्लियर। चलिए हमारे पास यहाँ पे जो ऑप्शन है, हाँ इसी में क्या गिवन है ऑप्शन नंबर फोर्थ। ओके, तो ये दो कॉन्सेप्ट जो हमारे हमने पढ़े कि एक्सेलरेशन हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं पूरे सिस्टम का, नेट फोर्स जो लग रहा होगा उसको डिवाइड कर देंगे नेट मास से, और अगर हमसे फोर्स पूछा हुआ है तो फोर्स का एक और डेफिनेशन होता है क्या, rate of change of momentum, यानी कि सेकंड लॉ से हम निकाल सकते हैं delta P by delta T. Clear. इसी के बेसिस पे हम एक और सवाल करते हैं। A particle of mass m moves with constant speed along a circular path. यहाँ पे बोला गया है कि एक m मास का जो पार्टिकल है वो सर्कुलर पाथ में घूम रहा है किसी वेलोसिटी से जिसका रेडियस r है। ठीक है, a particle of mass m moves with constant speed along a circular path. Speed जो है वो कांस्टेंट है, clear, of radius r under the action of force F। तो अगर कोई भी सर्कुलर पाथ होता है तो उस पर एक फोर्स लगता है, सेंट्रीपिटल फोर्स जो अंदर की तरफ लगता होता है टुवर्ड्स द सेंटर। ठीक है, तो जो फोर्स होता है वो कितना होता है, m v square by R. ये क्यों लग रहा है? क्योंकि वो कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है, तो टेंजेंशियल फोर्स जो लग रहा होगा वो बिल्कुल भी नहीं लग रहा होगा, यानी कि उसका वैल्यू कितना होगा, जीरो होगा। ठीक है, तो रिजल्टेंट फोर्स जो लग रहा होगा वो टुवर्ड्स द सेंटर लग रहा होगा, और टुवर्ड्स द सेंटर जो एक्सेलरेशन होता है वो वी स्क्वायर बाई आर होता है। अगर दोनों तरफ हम मास से मल्टीप्लाई करें तो ये M A is equal to M V square by R बन जाता है, यानी कि ये फोर्स बन जाता है। क्लियर। सिंपल सा फॉर्मूला हमें याद होता है, F is equal to M V square by R. अब सिंपल यहाँ पे जो हमें ऑप्शंस दिए हुए हैं उसमें क्या क्या यूज किया हुआ है, एफ आर और M, F R, F M R और एफ एम आर। क्लियर। तो कोई भी नया टर्म यूज नहीं किया गया। अगर आप ऑप्शंस को नहीं देखोगे तो ये सवाल आपको जो है थोड़ा अजीब सा लगे, लेकिन ऑप्शन देखने के बाद लगता है कि ये तो यहीं से सोल्व हो जाएगा। क्लियर। इसी में सब कुछ है।
तो हमसे पूछा गया स्पीड कितना होगा, तो स्पीड यहाँ से v square is equal to F R divide by M. Clear, समझ आ रहा है हमको, F R divide by M. तो v is equal to कितना होगा, under root F R divide by M, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट मेरे को दिखाई दे रहा है, तो option number first is correct. I hope आपको ये वीडियो सीरीज अच्छी लग रही होगी। हम डे बाय डे रेगुलरली ये वीडियो सीरीज आपके लिए चला रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो सीरीज आपको अगले दिन मिलेगी। Best of luck.